नमस्कार साथियों, इस समय मैं खड़ा हूं हमारे आम और नींबू के प्लांटेशन में, जहां हमने 15 बाई 15 फीट पे आम, केसर आम हमने प्लांट किया और 15 बाई 15 फीट पे हमने नींबू का प्लांटेशन किया। और आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि किस तरह से हमने मसूर की Intercropping की है और किस तरह से हमने दो पौधों के बीच में सहजन को लगाया है। दो कतार जो 15 बाई 15 फीट की है, उसके साथ आप देख रहे हैं कितनी शानदार इसकी मसूर की हमने प्लांटेशन किया, कितना अच्छा ग्रोथ है इसका। रोग मुक्त फसल है साथियों, कुछ भी हमने इसमें नहीं दिया है, कोई स्प्रे हमने नहीं किया, कोई हमने बेजल डोज में घन जीवामृत नहीं दिया, कोई जीवामृत नहीं दिया पानी के साथ, और ना ही हमने कोई इसका स्प्रे किया है। उसके बावजूद फसल की ग्रोथ बहुत शानदार है। मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं ये हमारा केसर आम है। इसका प्लांटेशन हमने करीब जुलाई अगस्त में किया था और जैसा कि आप देख रहे हैं इस आम से दो मुनगे की जो दूरी है यहाँ साढ़े सात फीट पे हमने ये मुनगा लगाया, यानी कि दो आम पंद्रह बाई पंद्रह फीट के बीच में जो एक मुनगा है वो हमने यहाँ लगाया हुआ है। और इसी तरीके से ये वाली, ये पूरा मेरे पीछे आप जो प्लांटेशन देख रहे हैं पूरा आम का प्लांटेशन है और बीच में हमने ये सहजन हमने यहाँ लगाया है। सहजन लगाते समय हम थोड़े से लेट हो गए और जहाँ से हमने ये बीज लिया जिस किसान साथी से, आ, बीज की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं थी, जर्मिनेशन उतना अच्छा नहीं हुआ, उस कारण से पूरे प्लॉट में सहजन का अंकुरण नहीं हुआ। अदरवाइज ये खेत और भी सुंदर दिखता, लेकिन फिर भी एक सहजीवी फसल के तौर पे हमने इसको लगाया है, आ, एक सिम्बायोटिक क्रॉप के तौर पे हमने इसको लगाया है ताकि आ, हमारे आम और हमारे नींबू को उनकी ग्रोथ में ये एक सहायक बन सके। पैसा अगर हमको इससे मिलता है वो हमारे लिए बोनस होगा। ये साथ में आप देख रहे हैं ये हमारी नींबू की लाइन है। आ, ये नींबू हमने यहाँ प्लांटेशन हमने यहाँ किया हुआ है, ये पूरा लाइन रो नींबू का है। यहाँ भी आप देखें यहाँ हमने आ, सहजन हमने यहाँ लगाया हुआ है। तो साथियों जब भी आप इस तरह का कोई प्लांटेशन करें जहाँ पौधों की पूरी पौधों की दूरी आ, करीब पंद्रह फीट के आसपास हो या बीस फीट के आसपास हो, तो उसमें आप ये सहजन एक सहजीवी फसल के तौर पे, Intercropping के तौर पे आप बिल्कुल लें। एक बहुत अच्छा विकल्प है नाइट्रोजन फिक्सेशन का। एक बायोमास हमको उससे बहुत अच्छा मिलता है। और मैंने अक्सर ये देखा है जहाँ जहाँ सहजन हमने लगाया है वहाँ के आसपास के पौधों की ग्रोथ काफ़ी सुंदर है, काफ़ी अच्छी है। आप खुद देख सकते हैं ये पूरे प्लॉट में मसूर की ग्रोथ जिस तरह से है। अमरूद में भी मैंने मसूर का प्लांटेशन किया है। अमरूद हमने 10 बाई 10 फीट पे लगाया था, उसमें भी हमने मसूर का प्लांटेशन किया, लेकिन उसमें हमने मुनगा नहीं लगाया क्योंकि अमरूद का डिस्टेंस काफ़ी शॉर्ट था और अगर हम मुनगा लगाते तो अमरूद की ग्रोथ आगे जाके हैम्पर हो सकती थी। लेकिन यहाँ हमने मुनगा लगाया और उसका असर कहीं ना कहीं मुझे देखने मिल रहा है।
यहाँ जो मसूर की ग्रोथ है अमरूद के मुकाबले, अमरूद के प्लॉट के मुकाबले कहीं गुना बेहतर है। आप देखें ये मेरे ऑलमोस्ट नी तक आ रही है और कोई भी इसमें रोग नहीं है, फ्लावरिंग स्टेज पे है और मुझे लगता है कि अगले एक महीने में ये फसल कट जाएगी। तो साथियों ये वीडियो था आज का, जहां हमने किस तरह से मसूर का प्लांटेशन किया है एक हमारी बागवानी फसल में और किस तरह से हमने सहजन इसमें लगाया है। आने वाले समय में सहजन में जब भी फ्रूटिंग आती है, जब भी फ्लावरिंग आएगी, हम उसका एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और इसकी हम बीच बीच में थोड़ी माइनर प्रूनिंग कर चुके हैं सहजन की, और आने वाले समय में फरवरी में शायद हम इसमें अभी थोड़ा सा आम की प्रूनिंग भी करेंगे, नींबू की भी प्रूनिंग करेंगे, माइनर प्रूनिंग होगी और कोशिश करूंगा उसका वीडियो भी आप तक लेके ज़रूर आऊँ। इसी नोट पे मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।